नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती संस्कृति आईएएस प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, Prelims 2024 को ध्यान में रखते हुए हम लोग पिछले एक वर्ष का current affairs विषयवार उसका रिवीजन कर रहे हैं और आज के लेक्चर में October और नवंबर 2023 में जो मुद्दे इंडियन पॉलिटी से संबंधित आया, महत्वपूर्ण मुद्दा रहा, उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। यह लेक्चर 6 है। इससे पहले हमने 5 लेक्चर पर चर्चा किया है। अप्रैल 2023 से ही हम चर्चा कर रहे हैं, विभिन्न विषयों को देखा है हमने। चलिए अब सीधे हम चलते हैं पहले टॉपिक के तरफ। अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन्य निवासी वन अधिकारों की मान्यता अधिनियम 2006, या फिर इसे शॉर्ट में कहा गया वन अधिकार अधिनियम। तो अगर दोनों ही चीजें आए, या तो क्वेश्चन में ये पूरा लिखा है या दूसरा ये भाग आए, आपको एक ही चीज समझना है। अब इसमें चर्चा में यह क्यों आ गया है, इसको समझना है। देखिए, एक रिपोर्ट के अनुसार राज्यों ने वन अधिकार अधिनियम यानी कि एफआरए के तहत वन भूमि संबंधी लगभग 40% दावों को खारिज कर दिया है। अब यहीं से ये मुद्दा जो है चर्चा में बना हुआ है कि इस तरह की स्थिति कैसे बनी। तो अब जरा इस पर विस्तार से देखते हैं। वन अधिकार अधिनियम 2006 के विषय में सबसे पहले समझ लेते हैं। देखिए, इसकी धारा तीन एक ए वन में निवास करने वाले जनजातीय समुदायों और अन्य परंपरागत वनवासियों को निवास के लिए या जीविका के लिए स्वयं खेती करने हेतु वन भूमि को धारित करने और उसमें रहने का अधिकार देती है। ठीक है, यह कानूनी प्रावधान किया गया है सेक्शन थ्री एक ए के तहत यह अधिकार दिया गया है। किनको? तो जो जनजातीय समुदाय के लोग हैं और अन्य परंपरागत वनवासी हैं, उनको लेकर के बातें किया गया है। अब आगे बढ़ते हैं। एफआरए अधिनियम की धारा 3 के तहत अधिकारों के कुछ प्रकार हम देख लेते हैं। देखिए, जब इसमें हम अधिकारों के प्रकार देखेंगे तो सबसे पहले हम व्यक्तिगत तौर पर देखेंगे, उसके बाद हम सामुदायिक वन अधिकार देखेंगे और फिर हम सामुदायिक वन संसाधन प्रबंधन अधिकार भी देख लेंगे। तो सबसे पहले व्यक्तिगत वन अधिकार देखते हैं, इंडिविजुअल फॉरेस्ट राइट यानी कि आईएफआर। देखिए, इसके अंतर्गत व्यक्तिगत या साझा रूप से वन भूमि पर निवास करने या जीविका हेतु स्वयं खेती करने का अधिकार प्रदान किया गया है, जो कि शब्द से ही पता चल रहा है। दूसरा, जब सामुदायिक वन अधिकार की बात करेंगे यानी कि कम्युनिटी फॉरेस्ट राइट की बात करेंगे, सीएफआर की चर्चा करेंगे, तब यह वन निवासी समुदायों के सभी प्रथागत और परंपरागत भूमि उपयोग अधिकारों को पुनर्बहाल करने का प्रावधान करता है। यह समुदाय स्तर पर किया गया है, यह व्यक्तिगत स्तर पर नहीं है। ठीक है, अब यहां पर देखिए, सामुदायिक वन संसाधन प्रबंधन अधिकार भी कहा गया है, ठीक है, यानी कि यहां पर मैनेजमेंट को लेकर के बात किया जाएगा। इसके तहत गांव की सीमा के भीतर, एक गांव है उसकी जहां तक बाउंड्री है उस सीमा के भीतर या बाहर पारंपरिक रूप से संग्रह किए जाने वाले लघु वनोपजों के स्वामित्व, क्या क्या देख लीजिए, पहले चर्चा किया गया है स्वामित्व का, संग्रहण करने के लिए पहुंच, उनका फिर उपयोग और निपटान करने का अधिकार प्रदान किया गया है। ये दो तीन बातें हैं, इसको एक नजर आपको देख लेना था, ये जानकारी में थोड़ी सी रहनी चाहिए। अब यहां देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, नोडल एजेंसी इसका पूछा जा सकता है। तो इसके जो अधिनियम है, इस अधिनियम के अनुसार इसके क्रियान्वयन की जिम्मेदारी राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासकों को है। देखिए, राज्य सरकार की जब बात की जाएगी तो वहां तो चुने हुए जनप्रतिनिधि हैं ही, और केंद्र शासित प्रदेश की जब बात की जाएगी यानी कि यूनियन टेरिटरी, तो यूनियन टेरिटरी दो तरह का हो गया। एक हो गया यूनियन टेरिटरी विथ असेंबली, जैसे कि दिल्ली, पुडुचेरी या फिर जम्मू कश्मीर, ठीक है। और ऐसे यूनियन टेरिटरी जहां पर असेंबली नहीं है, विदाउट असेंबली है, जैसे कि लद्दाख की चर्चा आप कर लेंगे, अंडमान निकोबार द्वीप समूह को देखेंगे आप, लक्षद्वीप को देखेंगे, दादर और नगर हवेली को आप देख लीजिए, चंडीगढ़ को देख लीजिए। तो ये सब जो यूटी है वहां पर जो होंगे केंद्र शासित प्रदेश में ये प्रशासक होंगे। तो ये इनकी जिम्मेदारी के तहत दिया गया है। एक बात यहां पर चर्चा में आप पहले ही देख लीजिए, ये जो क्रियान्वयन की जिम्मेदारी है इसमें कहीं भी केंद्र सरकार का चर्चा नहीं किया गया है। तो प्रश्न में यदि केंद्र सरकार आता है तो आपको चौकन्ना हो जाना है। चलिए, भूमि स्वत्वाधिकार या भूमि पर मालिकाना हक की जब हम बात करेंगे तो यह अधिनियम भूमि पर किसी व्यक्ति, देखिए यहां पर व्यक्ति, परिवार या समुदाय के अधिकारों को मान्यता प्रदान करता है। हालांकि भूमि पर किया गया दावा चार हेक्टेयर से अधिक का नहीं होना चाहिए। एक लिमिट दे दिया गया है कि वो चार हेक्टेयर तक का होना चाहिए। एफआरए के तहत प्रदान किया गया भूमि पर मालिकाना हक एक कानूनी अधिकार होगा, यानी कि ये जो है वह एक लीगल राइट होने वाला है। अब चलिए यहां पर एक प्रश्न है, इस प्रश्न को समझते हैं। वन अधिकार अधिनियम 2006 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और यहां पर कितने कथन सही हैं यह पूछा गया है। आपसे यह नहीं पूछा गया है कि कौन सा कथन सही है। तो UPSC का जो नया पैटर्न है ना, उस पर चर्चा है। वन अधिकार अधिनियम की धारा तीन एक ए वन में निवास करने वाले जनजातीय समुदायों को जीविका के लिए खेती करने का अधिकार देता है। तो यहां पर हम ये देखेंगे कि निश्चित तौर पर ये बातें की गई है इस अधिनियम के तहत, तो ये सही है। वन अधिकार अधिनियम के कार्यान्वयन की जिम्मेदारी केंद्र सरकार की होती है। यहां पर मैंने आपको बताया भी था कि यह जिम्मेदारी जो है वह केंद्र सरकार की नहीं होगी, राज्य सरकार की होगी, और जो यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, वहां पर जो प्रशासक होंगे उसकी होगी क्रियान्वयन की जिम्मेदारी। तो ये जो स्टेटमेंट है वह गलत हो जाएगा। अब तीसरा, वन अधिकार अधिनियम के तहत प्रदान किया गया भूमि पर मालिकाना हक एक कानूनी अधिकार होगा। निश्चित तौर पर मैंने पहले भी कहा था ये जो मालिकाना हक होगा, दरअसल इस कानून के तहत ये व्यवस्था किया गया है कि वह लीगल राइट दिया गया है, तो यह भी यहां पर सही हो जाएगा। कितने कथन, तो दो कथन यहां पर सही नजर आ रहा है, यानी कि केवल दो, विकल्प बी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अब यहां पर दूसरे टॉपिक पर चलते हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण है। अगर आप एग्जाम के दृष्टिकोण से देखेंगे तो जितने भी टॉपिक आज मैं चर्चा करूंगा उसमें से सबसे महत्वपूर्ण एक टॉपिक यह है, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम, यानी कि शॉर्ट में इसे यूएपीए आप ज्यादा चर्चा में सुनते होंगे, उन्नीस सौ सड़सठ। अगर ये किसी पर लग गया ना तो समझ लीजिए बिल्कुल टाटा बाय बाय खत्म, मामला ही खत्म। इस तरह का यह है। आ, इसमें आप कह सकते हैं एक संज्ञेय किस्म का अपराध आता है और वारंट जो है वह भी जारी नहीं किया जाता है गिरफ्तार के लिए, मतलब वारंट जारी करने की आवश्यकता ही फिर नहीं रह जाती। देखिए, गृह मंत्रालय ने यूएपीए उन्नीस सौ सड़सठ के तहत Jammu and Kashmir democratic freedom party को गैर कानूनी संगठन घोषित कर दिया गया। ठीक है, ये UPSC में नहीं पूछेगा कि किस संगठन को जो है यूएपीए के तहत लाया गया, गैर कानूनी संगठन लाया गया, ये सब नहीं पूछेगा, पूछेगा इस कानून के बारे में कि इसके मुख्य प्रावधान क्या है। देखिए, यूएपीए उन्नीस सौ सड़सठ को व्यक्तियों, तो दोनों ही चीजों पर, व्यक्ति पर भी और संगठन को कुछ गैर कानूनी गतिविधियों की प्रभावी रोकथाम हेतु अधिनियमित किया गया था। इस अधिनियम के तहत किए गए अपराध संज्ञेय होते हैं, अर्थात बिना वारंट के भी गिरफ्तारी की जा सकती है, ये बात है। इसमें मृत्युदंड या आजीवन कारावास का प्रावधान किया गया। ध्यान रखना है, मृत्युदंड भी हो सकता है और आजीवन कारावास भी हो सकता है। केंद्र सरकार विशेष आधारों को स्पष्ट करके किसी भी संगठन को गैर कानूनी घोषित कर सकती है। एक बात इसमें जो आपको ध्यान रखने योग्य है वह है केंद्र सरकार। ठीक है, तो यहां पर केंद्र सरकार आपको ध्यान में रखना है। केंद्र को प्रदत्त अन्य शक्तियां क्या है? किसी गैर कानूनी संगठन द्वारा उसके धन के उपयोग पर रोक लगाना, यानी कि बैंक अकाउंट जो है उसको फ्रीज कर दिया जाए, किसी भी संगठन का है तब भी, व्यक्ति का है तब भी, यदि यूएपीए के अंतर्गत वो आ जाता है तब। किसी गैर कानूनी संगम के उद्देश्य के लिए उपयोग किए जाने वाले स्थानों को अधिसूचित करना, कि कहीं पर कोई स्थान फिक्स है कि यहाँ पर ये प्रोग्राम होना है तो उस पर भी ये कार्रवाई की जा सकती है। और आतंकवाद से प्राप्त आय को भी जब्त किया जा सकता है। प्रश्न देखते हैं, गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम यूएपीए उन्नीस सौ सड़सठ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इस अधिनियम के तहत संसद किसी संगठन को गैर कानूनी संगठन घोषित कर सकती है। सही से आप स्टेटमेंट पढ़िए, यहां पर लिखा हुआ है संसद और यह गलत है, और यहां पर होगा क्या, केंद्र सरकार। तो चीजें जो है बहुत बारीकी से देखना है, नहीं तो आते हुए चीजें गलत करके आएंगे, तो ये गलत हो गया। इस अधिनियम के तहत किए गए अपराध के लिए किसी व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है।
ध्यान रखना है, गिरफ्तार किया जा सकता है, संज्ञेय किस्म का अपराध होगा तो फिर वारंट की आवश्यकता ही नहीं रह जाएगी, तो यह भी गलत हो गया। इस अधिनियम के तहत केंद्र सरकार आतंकवाद से प्राप्त आय को जब्त कर सकती है, यह बिल्कुल सही मुद्दा है। कितने कथन सही हैं? तो केवल एक कथन मेरे ख्याल से सही होना चाहिए, क्योंकि यह भी गलत हो गया और यह भी गलत हो गया, दूसरा केवल नहीं, दूसरा तो गलत है, पहला भी गलत है, तीसरा केवल सही हुआ, तो केवल एक जो है विकल्प ए इसका सही जवाब हो जाएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सरना संहिता, ये बहुत चर्चा में रहा, सरना संहिता पूछा जा सकता है। देखिए मैंने जो यहाँ पर आपको ये बताया था, पहला वाला जो भूमि को लेकर के, वन अधिकार वगैरह को लेकर के अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी वन अधिकार की मान्यता अधिनियम, या फिर इसको वन अधिकार अधिनियम जो कहा गया 2006, ये टॉपिक और ये टॉपिक थोड़ा सा जोड़ करके अगर पढ़ेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। दोनों में से कोई एक टॉपिक पूछा जा सकता है, चर्चा में रह, रह सकता है, चूंकि आदिवासियों से संबंधित दोनों टॉपिक है, वनवासियों से संबंधित है, ठीक है, तो इस बात को समझना है। सरना संहिता, सरना कोड को लेकर के चर्चा करते हैं। ये जब भी चर्चा में आएगा एक बात ध्यान रखना है, झारखंड से रिलेटेड है, तो कोई अदर स्टेट के चर्चा है सरना को लेकर के गलत मार देना है, झारखंड ही केवल चर्चा में आएगा। झारखंड सरकार आदिवासियों के लिए सरना धार्मिक संहिता को मान्यता देने पर विचार कर रही है, ये बात सामने आया है, और अगर ऐसा होता है तो समझ लीजिए ये अपने आप को इस परंपरा से कह सकते हैं मानने वाले लोग जो हैं अपने आप को हिंदू नहीं मानते हैं, वे मूर्ति पूजक नहीं होते हैं, वे जो है प्रकृति पूजक होते हैं। चीजें देख लेते हैं। सरना के अनुयायी प्रकृति पूजक होते हैं। प्रकृति का मतलब क्या है? जैसे वृक्ष हो गया, पहाड़ हो गया, नदी हो गया, झरना हो गया, तालाब हो गया, तो इन चीजों की पूजा की जाती है। हिंदू नहीं मानते हैं, हिंदू नहीं मानते हैं कहने का तात्पर्य हो गया कि मूर्ति पूजा फिर नहीं करेंगे। जैसे हिंदू धर्म के जो अनुयायी होते हैं वो मूर्ति पूजा में बिलीव करते हैं, तो ये मूर्ति पूजा नहीं करेंगे। आप कहेंगे कि सर जब ये सेंसस होता होगा, जनगणना जो प्रत्येक 10 साल में भारत में होता है, तो आप कहेंगे इसमें धर्म को भी काउंट तो किया जाता है कि एक कॉलम होता है कि किस धर्म से संबंधित व्यक्ति हैं, तो फिर अपने आप को ये किस धर्म में रखते हैं यदि ये हिंदू नहीं मानते हैं। तो एक ऑप्शन आता होगा, आप देखते होंगे कई धर्म का आता होगा कि हिंदू, मुस्लिम, ईसाई, पारसी ये, और फिर एक आता होगा अदर, तो ये लोग अदर में टिक लगाते हैं, अन्य, यानी कि हिंदू से अलग खुद को बताते हैं, मूर्ति पूजा नहीं करते हैं। ये वर्ण व्यवस्था में भी यकीन नहीं करते हैं, जो जाति व्यवस्था है उसका पालन नहीं करते हैं, और न ही स्वर्ग नरक के चक्कर में पड़ते हैं। ये सब चीजों की अवधारणा में इनका कोई विश्वास नहीं है। फिर इनका आस्था क्या है? देखिए मैंने पहले कहा था प्रकृति, तो आदिवासी समुदाय में जो मुख्य तौर पर एक चीज देखी जाती है, जल, जंगल और जमीन। तो ये मुख्य रूप से इन तीन चीजों पर टिके रहते हैं, इसकी ही पूजा करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और इस पर एक प्रश्न देख लेते हैं। छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ऐसे टॉपिक पर UPSC की नजर हमेशा ही बनी रहती है, तो देखिएगा इसे। सरना पंथ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है ये पूछा गया है। छत्तीसगढ़ के आदिवासी समुदाय द्वारा सरना धार्मिक प्रथाओं का पालन किया जाता है। मैंने पहले ही बताया था कि जब भी इस चीज की चर्चा है तो आप झारखंड लेके चलिएगा, इसलिए मैंने जोर दे दिया था छत्तीसगढ़ की चर्चा नहीं है। देखिए आपके मन में कंफ्यूजन आएगा क्योंकि छत्तीसगढ़ भी एक ऐसा स्टेट है जो झारखंड के करीब है, सीमावर्ती राज्य है, दोनों आपस में बाउंड्री साझा करते हैं। और छत्तीसगढ़ में क्या होता है कि वहां की जो आबादी है वह भी आदिवासी समुदाय आबादी है मुख्यतः देखेंगे, अगर बहुसंख्यक देखेंगे तो आपका दिमाग इस पे जा सकता है कि हाँ ये सही हो सकता है, लेकिन नहीं, झारखंड सरकार इस पर विचार कर रही है, ध्यान देना है, ठीक है। सरना हो सकता है आगे चल के छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट विचार करे, ये आगे की बात है, लेकिन फिलहाल झारखंड सरकार। सरना पंथ के अनुयायी प्रकृति पूजक होते, सही बात है, ये वृक्षों और पहाड़ों की पूजा करते हैं, सही बात है। सरना पंथ के अनुयायी ना ही वर्ण व्यवस्था का पालन करते हैं, ये भी सही है, और ना ही स्वर्ग नरक की अवधारणा में विश्वास करते हैं, ये भी सही है। तो एक गलत हो गया उधर, सही दो स्टेटमेंट हुआ, दूसरा और तीसरा, तो सी इसका विकल्प जो है वह सही होने वाला है, दूसरा और तीसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रथम सूचना रिपोर्ट यानी कि एफआईआर जिसको कहते हैं, उसके ऑनलाइन पंजीकरण की बात की गई है, यानी कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन को लेकर के चर्चा किया गया है। लॉ कमीशन की एक रिपोर्ट की बात की गई है। लॉ कमीशन की एक रिपोर्ट आई है, दो सौ बेरासवीं रिपोर्ट। इस रिपोर्ट में कानून और न्याय मंत्रालय को सौंप दिया है लॉ कमीशन ने। इस रिपोर्ट का शीर्षक है ऑनलाइन माध्यम से प्राथमिकी दर्ज करने के लिए दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिरानवे की धारा एक सौ चौवन में संशोधन, ये कहा गया है। अब दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिरानवे की धारा एक सौ चौवन क्या है, जरा इसको देखिए। इसमें किसी संज्ञेय अपराध के घटित होने पर प्राथमिकी दर्ज करने की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। संज्ञेय अपराध क्या होता है? संज्ञेय अपराध कहने का तात्पर्य है जघन्य अपराध जिसको आप कहते हैं। तो इस तरह के अपराध में वारंट जारी करने की भी जरूरत नहीं पड़ती है गिरफ्तारी करने के लिए, बिना वारंट के पुलिस आपको गिरफ्तार कर सकती है। तो इसलिए कहा गया इस सेक्शन 154 में संशोधन की आवश्यकता है और यह बात जो है कानून मंत्रालय को लॉ कमीशन ने अपने रिपोर्ट में बता भी दिया है। रिपोर्ट में कुछ और सिफारिशें हैं। देखिए E F I R, E F I R कहने का मतलब क्या है? ऑनलाइन एफआईआर, इलेक्ट्रॉनिक्स माध्यम से एफआईआर को चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाना चाहिए।
ऐसे सभी संज्ञेय अपराधों के मामले में ई एफआईआर दर्ज करने की अनुमति, यहां अनुमति होगा, अनुमति दी जानी चाहिए जहां आरोपी के बारे में पता नहीं है या आरोपी के बारे में पता है और उसे तीन साल तक की जेल की सजा हो सकती है। राज्यों के पास अपराधों की सूची का विस्तार करने की शक्ति होनी चाहिए। पक्षकारों के निजता के अधिकार की सुरक्षा सुनिश्चित की जानी चाहिए। ये कुछ बातें जो है इसके तहत कहा गया है। अब यहां पर एक प्रश्न देखते हैं। चर्चा में रही दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा एक सौ चौवन का संबंध किससे है? चार विकल्प यहां पर दिया गया है। इसमें किसी संज्ञेय अपराध के घटित होने पर प्राथमिकी दर्ज करने की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है। ये सही है। अगर यही सही हो गया तो जवाब हमारा यही मिल गया, क्योंकि कोई एक ही सही हो सकता था। अब देखिए, घटित होने पर सजा के प्रावधान नहीं, सजा की बात नहीं की गई है। लूट की घटना से घटित होने पर कम से कम दस पर ऐसी तरह की कोई बात नहीं है। घरेलू हिंसा की भी चर्चा नहीं की गई है। यहाँ पर एफआईआर की संज्ञेय अपराध होगा तो प्राथमिकी दर्ज करने की प्रक्रिया का उल्लेख लॉ कमीशन ने यह किया है, तो ए इसका सही विकल्प हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सूचना का अधिकार, राइट टू इंफॉर्मेशन, आरटीआई की बात आपने सुनी होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है, नागरिकों के लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण है। अब इसको लेकर के यदि हम चर्चा करें तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और राज्य सरकारों को क्रमशः केंद्रीय सूचना आयोग तथा राज्य सूचना आयोग में रिक्तियों को भरने का निर्देश दे दिया है। किसने दिया है? सुप्रीम कोर्ट ने। किसको दिया है? केंद्र सरकार और राज्य सरकार को। क्या बात लेकर के कि केंद्रीय सूचना आयोग और राज्य सूचना आयोग में बहुत सारे पद जो हैं जनाब रिक्त पड़े हैं, इसको जल्दी से जल्दी भरिए। क्यों भरिए? तो मुख्य बिंदु में देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इन रिक्तियों को ना भरने से सूचना का अधिकार अधिनियम दो हज़ार पांच जो है एक डेड लेटर हो जाएगा, यानी कि फिर इस कानून का कोई महत्व नहीं रह जाएगा। ये कानून लाया गया था कि नागरिकों को कुछ अधिकार दिए गए थे कि आप सूचना के अधिकार के माध्यम से सरकार आपके लिए क्या काम कर रही है, क्या योजना ला रही है, इन सब चीजों की जानकारी ले सकते हैं। यानी कि आप कह सकते हैं कि गुड गवर्नेंस की अवधारणा को मजबूत करने में आरटीआई एक्ट 2005 का महत्वपूर्ण योगदान है। ये बातें अब जब ये बातें कही गई और यहां पर समझ लीजिए कि यहां पर केंद्रीय सूचना आयोग या राज्यों के लिए राज्य सूचना आयोग है ही नहीं, पद रिक्त है, तो फिर ये जो बातें की गई थी, अवधारणा गुड गवर्नेंस का लाया गया था, ये तो फिर पूरा ही नहीं हो पाएगा। मामला समझ में आ गया सुप्रीम कोर्ट क्यों सख्ती दिखाई इस मामले को लेकर के। इन रिक्तियों से बड़ी संख्या में मामले लंबित हो गए हैं और अपीलों शिकायतों के निपटान में अत्यधिक देरी भी हो रही है। अब जरा सा केंद्रीय सूचना आयोग यानी कि सीआईसी और सूचना का अधिकार संशोधन अधिनियम 2019 के विषय में समझ लेते हैं। केंद्रीय सूचना आयोग एक सांविधिक निकाय है, सांविधिक निकाय है, ध्यान देना है इस पे, संवैधानिक नहीं। इसका गठन 2005 में आरटीआई अधिनियम 2005 के तहत किया गया था।
आयोग के क्षेत्राधिकार में सभी केंद्रीय लोक प्राधिकारी आते हैं। आरटीआई संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार केंद्र सरकार नियम बनाकर केंद्र व राज्य दोनों स्तरों पर मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सीआईसी की बात की गई है और अन्य सूचना आयुक्त यानी कि आईसीज के कार्यकाल की अवधि और वेतन वगैरह ये निर्धारित किया जा सकता है। ये इस अधिनियम में आरटीआई संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार केंद्र सरकार को यह अधिकार है। सूचना का अधिकार संशोधन अधिनियम 2019 के तहत अधिसूचित किया गया था कि सीआईसी और आईसीज तीन वर्ष की अवधि के लिए पद पर बने रहेंगे। ये मामला क्लियर हो गया। अब इस पर एक प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय सूचना आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है ये पूछा गया है। केंद्रीय सूचना आयोग एक संवैधानिक निकाय है, ये गलत है। मैंने पहले भी कहा था कि इस पर आपको ध्यान रखना है, ये सांविधिक निकाय है ना कि संवैधानिक निकाय है, ठीक है। मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य सूचना आयुक्तों का कार्यकाल पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष की उम्र तक जो पहले हो रहेगा, गलत है। यहाँ पर तीन वर्ष रहेगा। देखिए यहाँ पर कर दिया गया था कि तीन वर्ष की अवधि के लिए पद पर बने रहेंगे, यानी कि ये दोनों गलत है। तो सही है पूछा गया तो डी होगा, यानी कि ना तो एक और ना ही दो, दोनों में से कोई भी सही नहीं है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर सांसदों विधायकों के खिलाफ मामलों का निपटान, ये बेहद इस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने बेहद सख्ती दिखाई है और सुप्रीम कोर्ट ने सांसदों विधायकों के खिलाफ मामलों के शीघ्र निपटान हो सके इसकी निगरानी के लिए उच्च न्यायालयों को कुछ निर्देश दिया है। देश के जितने भी हाई कोर्ट्स हैं उस हाई कोर्ट्स को एक तरह से कह सकते हैं सुप्रीम कोर्ट ने सख्ती दिखाते हुए कहा है कि जो सांसद हैं, विधायक हैं, इनसे जुड़ा हुआ जो मामला है इसका जल्दी से जल्दी निपटान करने की कोशिश कीजिए। और इसको लेकर के लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, ठीक है, इससे संबंधित एक याचिका की सुनवाई करते हुए ये एक बातें कहा गया है। जब भी आप लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन को पढ़ें तो यहाँ पर सेक्शन एट जरूर पढ़ लें और इसका जो सी थ्री है, मतलब सेक्शन एट का क्लॉज थ्री, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। कम से कम दो साल की सजा वाले अपराधों के दोषी उम्मीदवारों को छह वर्षों के लिए चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध करता है। जैसे कि मान लीजिए कोई सांसद महोदय हैं या विधायक महोदय हैं, किसी संज्ञेय तरह के मामलों में फंस जाते हैं, आरोप सिद्ध हो जाता है, न्यायालय के द्वारा सजा दे दिया जाता है और वह दो वर्ष का सजा आ जाता है, तो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ तीन यह कहता है कि दो साल के यदि आपको सजा हो गया है तो ये दो साल तो आप चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, अगले छह साल भी आप चुनाव नहीं लड़ पाएंगे, यानी कि कुल मिलाकर के आठ साल के लिए आप राजनीति से टाटा बाय बाय खत्म। मामला समझ में आ गया। अगर ये तीन साल का हो जाए या ये चार साल का सजा हो जाए तो चार साल प्लस छह साल, तो दस साल के लिए आप उस इस स्थिति में चुनाव वगैरह नहीं लड़ पाएंगे। मामला समझ में आ गया। यानी कि सजा जितने वर्षों का मिला है वो तो पूरा करना ही पड़ेगा और उससे आगे छह साल तक और वो भी आपको बैन कर दिया गया है। अच्छा, आप कहेंगे सर ये दो साल तक तो ठीक था, यानी कि 24 महीना। किसी को 23 महीने का ही सजा है तो कोई बात नहीं, 23 महीने का सजा कीजिए, उसके बाद आराम से लड़िए कोर्ट। तो ये चीजें जो है तब जब 2 साल की सजा की बात की गई है। उच्च न्यायालयों को संविधान के अनुच्छेद 227 के तहत अपनी शक्तियों का उपयोग करके ऐसे मामलों की प्रभावी निगरानी के उपाय करने चाहिए। अनुच्छेद 227 यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये हाई कोर्ट से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। अनुच्छेद 227 कहीं भी अगर सुप्रीम कोर्ट से संबंधित आए तो सचेत हो रहना है, यह हाई कोर्ट की बातें की गई है। सुप्रीम कोर्ट ने निम्नलिखित दिशा निर्देश जारी किए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उच्च न्यायालयों को सांसदों विधायकों के खिलाफ लंबित मामलों के शीघ्र निपटान के लिए तो स्वतः संज्ञान लेकर इन मामलों को दर्ज करने का निर्देश दिया है कि आप स्वतः संज्ञान ले लीजिए अगर आप तक एफआईआर या मामला नहीं आ रहा है। ऐसे मामलों की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली विशेष पीठ द्वारा की जा सकती है, यह बातें भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा। अब इस पर एक प्रश्न देखते हैं। सांसदों विधायकों के खिलाफ मामलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है यह देखना है। किसी सांसद विधायक को कम से कम 2 वर्ष की सजा होने पर उसे 6 वर्षों के लिए चुनाव लड़ने पर प्रतिबंध कर दिया जाता है, मैंने बता ही दिया, ये सही है। ऐसे किसी मामले पर उच्चतम न्यायालय संविधान के अनुच्छेद 227 के तहत स्वतः संज्ञान ले सकती है। मैंने आपको सचेत किया था कि अनुच्छेद 227 तो अपनी जगह ठीक है, लेकिन यह जो है वह हाई कोर्ट के संदर्भ में है। संविधान यह हाई कोर्ट के संदर्भ में बात करता है, ना कि उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के संदर्भ में। और यहाँ पर उच्चतम न्यायालय की बात की गई है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया की बात की गई है, ये गलत है, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। सही है कौन सा सही है, तो केवल एक सही है, केवल एक ए में है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए। ठीक है, अब आगे चलते हैं। आगे ये है कि ये लेक्चर यहीं पर खत्म हो रहा है। तो कुल मिलाकर के हमने जितने टॉपिक पर चर्चा किया है वह टॉपिक आपके आ, ये जो UPSC 2024 में जब आप Prelims देने जाएंगे उसके लिहाज से बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। तो अच्छे से तैयार कर लीजिए और अच्छे से फिर जा करके एग्जाम दीजिए। तो इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, किसी दूसरे लेक्चर में किसी और मुद्दे के साथ आपसे मुलाकात होगी। अपना बेहद ख्याल रखिए। Thank you.